Hello guys, welcome to back my channel Farmer Bairad में आप सभी का स्वागत है। अब किसी भाई ने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो जल्दी से जाके नीचे दिए रेड बटन पे क्लिक करें। इस पे आपके कोई खर्चा नहीं है, ज़ीरो खर्च है, तो आप इस पर क्लिक करें ताकि हमारा नई वीडियो आप तक पहुंच सके। आज हम Anjir ki phashl के बारे में आपको दिखा रहे हैं। ये हमारे खेत में Anjir ki phashl लगाई हुई है। देखिए आप कितनी अच्छी ये अपने Anjir ki phashl है। हर पत्ते के पीछे Anjir लगे हुए हैं, ये देखिए आप। और ये देखिए कुछ Anjir अभी पक भी गए हैं तो उसकी तुड़ाई भी चल रही है। ये देखिए बिल्कुल पीला कलर का हो जाता है, बहुत बढ़िया खाने में बहुत बढ़िया ये Anjir का फल होता है। और हमारे यहाँ पे लगभग 1100 पेड़ Anjir के लगाए हुए हैं, तो बहुत बढ़िया इसका रिजल्ट है। और इसके आपकी यदि पानी बहुत अच्छा है तो Anjir ki phashl सबसे बढ़िया होती है आपकी। हमारे यहाँ पे थोड़ा पानी थोड़ा बहुत हल्का बोल सकते हो, टीडीएस थोड़ा बहुत ज़्यादा है तो उसमें थोड़ा रुकावट है, इसकी बढ़वार थोड़ी प्रॉब्लम आती है। बाकी ये देखिए आप बहुत बढ़िया इसका फल और अभी फल लगे हुए हैं वो भी बहुत बढ़िया हैं। ये देखिए आप कुछ कुछ हार्वेस्टिंग हो रखा है, कोई हो रहा है अभी इस पे पीले फल, जो फल तैयार हो जाते हैं पूरी तरह वो पीले सुनहरे रंग के हो जाते हैं, वो अलग ही चमक रहती है उनकी। तो ये देखिए ये कुछ बीच में खजूर भी है। और ये देखिए हर पत्ते के पीछे आपको Anjir के फल दिखाई देंगे। ये हमारे Anjir का ये हम तुड़ाई भी कर रहे हैं साथ साथ में, और इसमें कोई भी तकलीफ़ नहीं है, कोई अभी इसमें रोग भी नहीं दिख रहा है। और Anjir में आप बताएं तो सबसे कम रोग होता है और स्प्रे तो बिल्कुल ही नहीं लगते हैं इसमें। आप ये जो भी मींगनी खाद होती है इसमें आप ये ईएम वगैरह, पीएचबी कल्चर, केएमबी, एग्जोटोबैक्टर वगैरह जो भी ये बैक्टीरिया होते हैं ये खाद में मिला के बढ़िया हमें देने चाहिए पौधे में, तो इसकी ग्रोथ बढ़िया होती है और इसमें फल फाल भी बहुत बढ़िया आता है। और इसमें बाकी स्प्रे का कोई लोड है ही नहीं, आप स्प्रे इसमें ना के बराबर, कहने का मतलब हुआ ही नहीं अभी तक इसमें कोई स्प्रे। और साल में एक बार कटिंग का होता है कि आप बढ़िया कटिंग करोगे तो ये तीन चार टहनी जो तना होता है वो तीन चार रखने होते हैं। अभी हमारे तो दो साल के ये पेड़ हैं। और ये देखिए आप फल देखिए, हर पत्ते के पीछे आपको बहुत बढ़िया फल मिलेंगे, हर पत्ते के पीछे लग रहे हैं। कुछ बड़े पेड़ हैं, कुछ छोटे हैं, रह गए हैं तो उनमें थोड़े कम हैं, बाकी सब में बहुत बढ़िया फल लग रहे हैं।
अभी इसका हार्वेस्टिंग भी साथ साथ में चल रहा है और जो नए फल आ रहे हैं वो भी अभी तैयार हो रहे हैं साथ में। और इनको हमने पाँच छः बार हार्वेस्टिंग कर दी है। इसमें यह है कि जैसे भी फल पकते हैं तो उनको हार्वेस्टिंग करना ज़रूरी होता है। आप उसको हर तीसरे चौथे दिन आपको पूरे पेड़ों में जाके जो अच्छे फल पक गए हैं पीले रंग के सुनहरे, तो उनको तोड़ के फिर हम मार्केट में इनको दे देते हैं। तो बहुत बढ़िया इसका हमें प्राइस मिल जाता है Anjir की फ़सल में। और इसमें पाले की समस्या सबसे ज़्यादा रहती है, तो उसके लिए भी आपको जो इसका कपड़ा वगैरह आता है इसके ऊपर आपको ढक के रखना चाहिए। और बाकी इसमें कोई भी रोग की समस्या होती नहीं है। और फिर भी हमारा पानी भारी है तो भी पत्ते देखिए आप कितने अच्छे पत्ते हैं और बहुत बढ़िया फल फल आ रहा है। तो इससे Anjir का मार्केट भी बहुत अच्छा रहता है। आप चाहो तो Anjir का मार्केट लगभग सौ प्लस ही रहता है। कच्चे जो ये पीले रंग के हो जाते हैं इन Anjir का। और सब्ज़ी बनाने में भी Anjir का फल बहुत बढ़िया होता है। आप इसमें सब्ज़ी भी बना सकते हो। जब ये हरे रंग के फल होते हैं तो सब्ज़ी भी बढ़िया होती है और पीले रंग के होते हैं तो आप इसको मार्केट में निकाल भी सकते हो। तो बहुत बढ़िया फल आए हैं, हर पत्ते के पीछे बहुत बढ़िया सेटिंग है। आप देखिए लगभग पर एक टहनी पे लगभग दो से दो केजी आराम से हो जाते हैं। तो जो बड़े पेड़ हैं उन पे बहुत बढ़िया माल आ रखा है और छोटे पेड़ हैं तो उनको अगले साल आएगा। अभी ये दो साल के हुए नहीं है, डेढ़ साल हुआ है कहने का मतलब। तो डेढ़ साल में भी इसका हार्वेस्टिंग शुरू हो जाता है और बहुत बढ़िया फसल है। और इसमें पक्षियों का भी थोड़ा बहुत नुकसान रहता है, तो उसके लिए आपको क्रॉप कवर का ही इस्तेमाल करके इसकी रुकावट कर सकते हो।